नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अश्वगंधा के बारे में। अश्वगंधा की जड़ों की कटाई करने के बाद उन जड़ों को धूप में सुखाना चाहिए या फिर छांव में सुखाना चाहिए, इस टॉपिक के ऊपर आज इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। बहुत सारे किसान भाइयों के लगातार कमेंट प्राप्त हो रहे हैं और कुछ किसान भाई जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें भी मैसेज करते रहते हैं कि अश्वगंधा की जब हम कटाई करते हैं तो उन जड़ों को धूप में सुखाना सही रहेगा या फिर छांव में सुखाना सही रहेगा। अगर हम धूप में सुखाए तो क्या उसका पाउडर कम तो नहीं हो जाएगा, जड़ें खोखली तो नहीं हो जाएगी, या फिर धूप छाया में सुखाएँ तो क्या वह जड़ें काली तो नहीं पड़ जाएगी। इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। किसान भाइयों, वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, तो आप इस वीडियो को शुरुआत से लेकर लास्ट तक पूरा देखते रहिएगा ताकि आपको यह महत्वपूर्ण जानकारी समझ में आ जाए। और जब भी आप आगे अश्वगंधा की खेती करें तो ये जानकारी आप लोगों को आगे भी उचित मार्गदर्शन करें। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और वीडियो शुरू करें उससे पहले मेरा आपसे एक हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा कि अगर आपको यह जानकारी पसंद आ जाती है तो आप इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे स्क्रीन पर लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास आई घंटी के निशान को दबाइए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल के माध्यम से नई नई जानकारियाँ देखने को मिलती रहेगी। बात करें अगर अश्वगंधा के बारे में तो वीडियो में हम आगे बढ़े उससे पहले एक और चीज़ मैं आपसे बता देना चाहता हूं कि इस समय पर सिम पुष्टि अश्वगंधा की खेती काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो रही है और अधिकतर किसान भाई इस खेती के बारे में जानना चाहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यह कौन सी खेती है, तो देखिए किसान भाइयों, अश्वगंधा की खेती तो आप करते हैं, लेकिन अश्वगंधा में भी अलग अलग वैरायटियाँ रहती है। एक तो देसी अश्वगंधा जो हम नॉर्मल तरीके से लगाते हैं, एक सिम पुष्टि अश्वगंधा जिसमें काफ़ी ज़्यादा पैदावार निकलती है, लगभग पाँच से छः या फिर सात कुंटल तक सूखी जड़ें बीघे की प्राप्त हो जाती है। तो उसकी खेती अगर आप करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, आप जाकर वो वीडियो देखिए और वहाँ से आप सिम पुष्टि अश्वगंधा की खेती की पूरी जानकारी लीजिए और उसके बाद में आप चाहें तो सिम पुष्टि अश्वगंधा की खेती आने वाले खरीफ सीजन में कर सकते हैं। अब बात करें इस वीडियो की, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अश्वगंधा की जड़ों को कहाँ पर सुखाएं, धूप में सुखाएं या फिर छांव में। तो देखिए किसान भाइयों, इस समय पर अश्वगंधा की कटाई का समय भी चल रहा है और हार्वेस्टिंग भी बहुत सारे क्षेत्रों में चल रही है। ऐसे में किसान भाई कंफ्यूज रहते हैं कि अश्वगंधा की जड़ों की कटाई का काम तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन उन जड़ों को धूप में सुखाएं या फिर छांव में। बहुत सारे किसान भाई खेत में सुखाने की सोचते हैं, बहुत सारे किसान भाई घर पे लाते हैं। तो अब यहाँ पर सबसे बड़ा कन्फ्यूजन होता है। तो देखिए किसान भाइयों, अगर आपकी अश्वगंधा की कटाई का काम कंप्लीट हो चुका है तो आप उन जड़ों को धूप में सुखाइए।
मतलब अगर जड़ गीली रहती है, जब हम उसको निकालते हैं तो वह हंड्रेड परसेंट गीली रहती है और उसके साथ में कुछ परसेंट मिट्टी भी साथ में चिपकी हुई आती है। तो ऐसे में अगर हम उन जड़ों को छाँव में सुखा देते हैं, शुरुआत से ही छाँव में डाल देते हैं तो जड़ का रंग काला पड़ने की समस्या आ सकती है। तो अगर आप धूप में सुखा देते हैं अश्वगंधा की जड़ों को काटने के तुरंत बाद उसको धूप में ही सुखाना चाहिए ताकि वह जड़ें अच्छी तरीके से सूख जाए और उस पर लगी हुई मिट्टी भी सूख जाए, ताकि जब हम अश्वगंधा की ग्रेडिंग करें तो वह मिट्टी भी नीचे गिर जाए और हम अलग अलग वैरायटी, दो तीन प्रकार की वैरायटियाँ अश्वगंधा की जड़ों की बना सकें। तो इस वीडियो का निष्कर्ष यही निकल कर आता है कि हमें अश्वगंधा की कटाई के बाद में उन जड़ों को कम से कम तीन से चार दिन तक धूप में सुखाना चाहिए। उसके बाद में आप चाहें तो छाँव में डाल सकते हैं। तीन से चार दिन तो आपको मिनिमम धूप में सुखाना ही चाहिए, जिससे कि अश्वगंधा की जड़ें अच्छी तरीके से सूख जाएँ और उसकी ग्रेडिंग करने में कोई समस्या ना आए। और अगर आप जड़ को कटाई करने के बाद में छाँव में डाल देते हैं तो उससे समस्या आ सकती है। वैसे ऐसे कोई चांस आए नहीं है अभी तक, तो देखने में नहीं आए कि छाँव में डालने पर भी उसका रंग काला पड़ गया या फिर कोई समस्या आई है। लेकिन अगर आप धूप में सुखाते हैं तो वह आपके लिए अच्छा रहेगा और जड़ पर भी कोई गलत प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आपको अश्वगंधा की कटाई करने के बाद जड़ को धूप में ही सुखाना चाहिए। किसान भाइयों, जानकारी अगर आपको अच्छी लग गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ में। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।